चलिए C Language के अंतर्गत अब हम बात करते हैं वेरिएबल्स की। तो वेरिएबल्स होते क्या हैं, इसके पहले हमने एक प्रोग्राम बनाकर देखे थे जिसके अंतर्गत हमने जो है इंट करके लिए थे, ठीक है, इंट करके a comma b comma c इस प्रकार से लिए थे। तो ए बी सी जो है वो एक प्रकार के क्या है, वेरिएबल्स है। और वेरिएबल्स क्या होते हैं, वेरिएबल एक प्रकार के आइडेंटिफायर्स होते हैं। जिस प्रकार आइडेंटिफायर्स के कुछ नियम थे बनाने के, उसी प्रकार वेरिएबल के भी होंगे, तो उनको हम देखेंगे विस्तार से। उसके बाद वेरिएबल का जो एग्जाम्पल है वो हम फिर से बनाकर देखेंगे यहाँ पे किसके अंतर्गत, टर्बो सी प्लस प्लस या फिर हम जो है देव सी प्लस प्लस के अंतर्गत बनाकर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वेरिएबल के अंतर्गत जितनी भी सारी कॉन्सेप्ट है वो कंप्लीट रूप से यहाँ समझाया जाएगा। उसके बाद एक प्रोग्राम बनाकर दिखाया जाएगा और वेरिएबल के जो प्रकार होते हैं उन प्रकार को भी मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा कंप्लीट रूप से। तो चलिए जान लेते हैं वेरिएबल होते क्या है। वेरिएबल एक प्रकार का स्टोरेज एरिया होता है, यानी कि अगर हम मेमोरी में कोई चीज़ स्टोर करते हैं तो मेमोरी में कोई चीज़ स्टोर करते हैं तो इस मेमोरी का जो नाम होगा या जो एड्रेस होगा वो हमारे समझने योग्य नहीं होगा, ये हमको याद नहीं होगा, इतना खतरनाक रहता है। तो उसको एक हम सरल सा नाम दे देते हैं अल्फ़ाबेट के रूप में, अल्फ़ाबेट या अंडरस्कोर से शुरू होकर। तो इस अल्फ़ाबेट को ही हम क्या बोलेंगे, वेरिएबल बोलेंगे। तो वेरिएबल C Language के अंतर्गत जो होते हैं कुछ प्रकार के होते हैं, वो उनको हम देखने वाले। जैसे देखिए यहाँ पे जो x लिए हैं, x को हमने क्या दे दिए हैं, वन। तो x को वन किस प्रकार दिए हैं, ऑपरेटर के थ्रू, ठीक है। तो जो वन है वो एक प्रकार की वैल्यू कहलाएगी और x जो है वो एक, एक प्रकार का वेरिएबल कहलाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे वेरिएबल होता क्या है। तो चलिए वेरिएबल के बारे में और चीज़ें हम जान लेते हैं आगे चलकर। तो वेरिएबल क्या है, वेरिएबल मेमोरी में उस स्थान का नाम होता है जहां पर कोई डाटा या कोई इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। जैसे मेमोरी का जो है वो सेल में स्टोर होते हैं, तो इस सेल का जो नाम है वो क्या होगा, वो होगा यहाँ पे वेरिएबल होगा। अब इसमें क्या स्टोर किया जाएगा वो डिपेंड करता है डेटा टाइप के ऊपर। तो डेटा टाइप हम पढ़ लेंगे अभी विस्तार से, ठीक है। डेटा टाइप जो होता है, जैसे आप नंबर स्टोर करना चाह रहे हैं या स्ट्रिंग स्टोर करना चाह रहे हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आप डेटा टाइप पहले लेते हैं, उसके बाद जो है आप क्या लोगे, वेरिएबल लोगे। तो उसके बारे में हम अब आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा एक प्रोग्राम के अंदर बने वेरिएबल को हम उस प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के दौरान कई बार बदल सकते हैं, यानी कि अपडेट कर सकते हैं और चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। परंतु हमने एक कांस्टेंट भी पढ़े थे, ठीक है। कांस्टेंट जो है वेरिएबल की अपेक्षा यहाँ पे चेंज नहीं होता, ये कैसा रहता है, ये फिक्स्ड रहता है। तो आप समझ जाइए कांस्टेंट फिक्स्ड रहता है और वेरिएबल जो होता है चेंजेबल रहता है, ठीक है। जब रन होता है प्रोग्राम तब उसको कई बार हम बदल सकते हैं यूज़र से इनपुट के दौरान। वेरिएबल एक तरह का आइडेंटिफायर्स होता है जिसका यूज डाटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा जब भी हमें कोई इंफॉर्मेशन या डाटा अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में स्टोर करना है तो हम कंप्यूटर की मेमोरी में स्टोर करते हैं, ये तो आपको पता होगा। और उस मेमोरी को जो है मतलब हम एक तरीके से उसको वापस भी लाना चाहते हैं भविष्य में कि जो डाटा हमने स्टोर करे उसको ला भी सकते हैं, परंतु हम उसको लाएंगे कैसे, जब हमको पता रहेगा कि हमने कहाँ स्टोर करे। तो हमको पता करने के लिए उस मेमोरी लोकेशन को एक नाम देना होता है, उस नाम को ही हम क्या बोलेंगे, वेरिएबल बोलेंगे, ठीक है।
इसके अलावा ऐसे में जो है मतलब जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, मतलब हमको एक और फैसिलिटी प्रदान करता है, जैसे हम फाइल बना सकते हैं या फिर उसको फोल्डर बनाकर सेव कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर छोटा सा जो डाटा है उसको पहले वेरिएबल के रूप में सेव करते हैं, ठीक है। और वेरिएबल ये प्रोग्राम बहुत सारे हो जाते हैं, वो कहाँ स्टोर होते हैं, फाइल में, और फाइल हम देख सकते हैं यहाँ पर फोल्डर में स्टोर होती है। तो कंप्यूटर में हमको ऑपरेटिंग सिस्टम क्या फैसिलिटी प्रदान करता है कि हम किसी भी चीज़ को एक नाम प्रदान कर सकते हैं और ताकि उसको बाद में जब ढूंढा जाए तो वो आसानी से मिल जाए यहाँ पर, ठीक है। तो इसलिए यहाँ हम जो है वेरिएबल का यूज़ करते हैं हमारे प्रोग्राम के अंतर्गत। तो सिंपल अगर बोलें तो वेरिएबल मेमोरी में उस स्थान का नाम है जिस स्थान पर हम कोई डाटा या इन्फॉर्मेशन को रखते हैं, जिससे आगे अगर भविष्य में कोई चीज़ की ज़रूरत पड़े हमको तो उसको हम आसानी से ढूंढ कर यूज़ कर सकें। तो इसलिए हम वेरिएबल का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब सिंटैक्स, सिंटैक्स का मतलब होता है वेरिएबल को डिक्लेयर कैसे करते हैं। सिंटैक्स मतलब एक प्रकार का रूपरेखा होता है, ठीक है। रूपरेखा मतलब किस प्रकार, किस फॉर्मेट में आपको वेरिएबल को डिक्लेयर करना है, उसके लिए हम यहाँ पर सिंटैक्स यूज़ करते हैं। तो सिंटैक्स क्या है, पहला तो हमको डेटा टाइप लेना होता है। डेटा टाइप का मतलब जैसे आप इंट ले सकते हैं, इंट ले सकते हैं, फ्लोट ले सकते हैं, ये क्या है, ये डेटा टाइप है। यानी कि उस वेरिएबल, जैसे आप बोल रहे हैं ना कि एक मेमोरी होती है, मेमोरी में जो डाटा स्टोर होता है उसको एक नाम देते हैं। तो डाटा तो स्टोर होता है अलग अलग प्रकार का होता है, तो डाटा किस प्रकार का स्टोर होगा वो डिफाइन करने के लिए यहाँ पर डेटा टाइप होता है। तो डेटा टाइप क्या होता है, इस वेरिएबल के प्रकार को दर्शाता है। तो वेरिएबल का प्रकार सबसे पहले लेंगे, डेटा का टाइप, फिर वेरिएबल का नाम। तो यहाँ पे हमने लिए केयर, केयर एक डेटा टाइप है और माय नेम एक प्रकार का क्या है, वेरिएबल है। और वेरिएबल का नाम हमेशा अंडर स्कोर ले सकते हैं या फिर बिना अंडर स्कोर के आप दोनों को पास पास में लिख सकते हैं, पर बीच में स्पेस नहीं दे सकते। शुरुआत अल्फ़ाबेट से होनी चाहिए, शुरू में आप अंडर स्कोर ले सकते हैं परंतु शुरुआत में नंबर नहीं ले सकते। इसमें नंबर, अल्फ़ाबेट और अंडर स्कोर का मिश्रण होता है, ठीक है। और यहाँ पे डायरेक्ट असाइन करना वैल्यू तो आप इस प्रकार भी ले सकते हो। और केयर ली है तो क्या ले ली हमने, डबल कोट के अंदर एस एस डब्ल्यू ले ली और टर्मिनेट करने के लिए सेमीकोलन ले लिए, ठीक है। तो हमने केयर डेटा टाइप लिए हैं यहाँ पे और माई वेरिएबल, माय नेम नाम से वेरिएबल लिए हैं और एस एस डब्ल्यू उसमें डाटा स्टोर हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हमने देख ली यहाँ पे। अब इसके बाद है कुछ रूल्स है वेरिएबल बनाने के, तो जैसे आइडेंटिफायर्स के कुछ रूल्स थे वैसे वेरिएबल बनाने के कुछ रूल्स है। तो वेरिएबल का जो नाम है वो यहाँ पे अल्फ़ाबेट, इसके अलावा नंबर और अंडरस्कोर, इन तीनों के मिश्रण से हो सकता है। मान लीजिए हमने ए या फिर हमने दे दिए यहाँ पे एक उदाहरण देखते हैं, यहाँ पे हमने दे दिए फर्स्ट अंडरस्कोर नेम और यहाँ पे वन, ये क्या है, वैलिड है। परंतु इसके अलावा कुछ स्पेशल सिंबल आ जाते हैं तो वो कहलाएंगे इनवैलिड। इसके अलावा पहला आपका कैरेक्टर होना चाहिए या फिर अंडरस्कोर होना चाहिए, बीच में आप जो है नंबर यूज़ कर सकते हैं कहीं भी, तो ये जो होता है वैलिड होता है। पहला कैरेक्टर हमेशा जो होता है क्या होना चाहिए, कोई लेटर होना चाहिए या फिर अंडरस्कोर होना चाहिए। नंबर से शुरू नहीं हो सकते, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और वेरिएबल का नाम जैसे आप यूज़ कर रहे हैं कोई भी चीज़, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम या फिर रिजल्ट या जो भी, तो वो मीनिंगफुल होना चाहिए, ठीक है, ताकि आपको आसानी से समझ में जाए।
बीच में ब्लैंक स्पेस आप यूज़ नहीं कर सकते, कोई कीवर्ड के नाम से वेरिएबल नहीं ले सकते। और C लैंग्वेज में अगर कोई वेरिएबल आप लेते, जैसे फर्स्ट नेम या एफ आपने कैपिटल लिख दिए, ठीक है, एफ आपने कैपिटल लिख दिए और आप एफ जो है स्मॉल भी ले ले, तो दोनों की डेफिनेशन अलग अलग होगी, यानी कि अपर केस और लोअर केस अलग अलग है, क्योंकि C लैंग्वेज एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। तो आप समझ गए होंगे स्मॉल और कैपिटल को अलग अलग यहाँ पे गिना जाएगा। अब आप देखिए, मैं वेरिएबल दिखाता हूँ आपको जो वैलिड है और इनवैलिड है। जैसे देखिए वैलिड जो होता है एक प्रकार से, यहाँ पे देखिए योर नेम ये वैलिड है क्योंकि बीच में देखिए अंडर स्कोर लिया गया है, शुरू में आपका अल्फ़ाबेट लिया गया है, शुरू में अंडर स्कोर लिया गया है, अल्फ़ाबेट लिया गया है, यानी कि ये भी वैलिड है। फिर उसके बाद देखिए अल्फ़ाबेट, शुरू में अंडर स्कोर फिर अल्फ़ाबेट और नंबर लिया गया, ये भी वैलिड है। स्मॉल ले सकते हैं या फिर इस प्रकार स्मॉल ले सकते हैं, ये भी वैलिड। परंतु इनवैलिड कौन से होंगे, ये और तो ठीक है, परंतु बीच में आए एट द रेट का साइन लगा, यानी कि क्या है स्पेशल सिंबल, और बीच में स्पेशल सिंबल यानी कि वेरिएबल में कहीं भी स्पेशल सिंबल लेना यहाँ पे गलत माना जाता है, यानी इनवैलिड माना जाता है। बीच में इस ब्लैंक स्पेस छोड़ दिया गया है, मतलब ये भी इनवैलिड माना जाएगा। स्टार्टिंग में नंबर लिया गया है, मतलब ये भी इनवैलिड माना जाएगा। तो आपको वैलिड और इनवैलिड में अंतर पता चल गया कि वेरिएबल कैसे लेना है, ठीक है। चलिए, declaring, defining, defining and initializing a variable. तो डिक्लेयर कैसे करते हैं, डिफाइन कैसे करते हैं और इनिशियलाइज कैसे करते हैं वेरिएबल को। तो वेरिएबल डिक्लेरेशन की अगर बात करें तो सबसे पहले वेरिएबल का नाम क्या होना चाहिए, किस टाइप का होना चाहिए, ये सारी चीज़ मेमोरी में कितनी जगह लेगा, ये सारी चीज़ डिफाइन करना, उसको क्या कहते हैं डिक्लेरेशन। यानी कि C लैंग्वेज में जब हम डाटा स्टोर करने के लिए कोई वेरिएबल बनाएं तो सबसे पहले उस वेरिएबल को डिक्लेयर करना पड़ता है और इसे ही वेरिएबल का डिक्लेरेशन कहते हैं। तो कंपाइलर को हमको सारी चीज़ बताना होता है कि वेरिएबल का नाम क्या होना चाहिए, वेरिएबल का टाइप क्या होना चाहिए ताकि वो डाटा स्टोर करे, और डाटा स्टोर करे तो कितना मेमोरी में जगह ले, तो ये भी बताना होता है, ठीक है, ताकि वो उस मेमोरी को यहाँ पे रिजर्व करके रख सके। वेरिएबल डिक्लेयर करके हम जो है कंपाइलर को बताते हैं कि हम इस नाम और टाइप वेरिएबल अपने प्रोग्राम में यूज़ करने वाले हैं। तो ये होता है डिक्लेरेशन, वेरिएबल का डिक्लेरेशन। इसके अलावा सिंटैक्स हम देख लेते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन का, तो वही चीज़ फिर से आ गई, डेटा का टाइप पहले रहेगा और फिर वेरिएबल का नाम रहेगा और सेमीकोलन से टर्मिनेट हो जाएगा। तो जैसे डेटा का टाइप इंट हो गया, मार्क क्या हो गया, मार्क हो गया हमारा वेरिएबल का नाम और सेमीकोलन से टर्मिनेट कर दिए। और जब हम उसको इनिशियलाइज करें तो इनिशियलाइज करने का मतलब होता है वैल्यू को प्रदान कर देना। तो इनिशियलाइजिंग का मतलब मैं बताता हूँ, जैसे एक कारखाना लेते हैं, कारखाने का मतलब एक फैक्ट्री, फैक्ट्री में कुर्सी बन रही, कुर्सी का मतलब होता है चेयर, चेयर बन रही है। अब वो चेयर कैसी हो सकती है, रोलिंग चेयर हो सकती है, व्हील चेयर, जो भी बहुत सारी चेयर हो सकती हैं। तो वो चेयर कुर्सी बनते समय डिफाइन थोड़ी होता है किसके लिए बन रही है, बस बना दी गई है। परंतु उसको खरीद लिया गया है एक कॉलेज के लिए या फिर कोई ऑफिस के लिए, कॉलेज के लिए खरीद लिया गया है और कॉलेज में उस चेयर को खरीद लिया गया है डायरेक्टर के लिए।
ठीक है। तो अब देखिए यहाँ कुर्सी बनी थी यानी कि डिक्लेयर हो गई, और अब वो खरीद ली गई कॉलेज के द्वारा, और किसके लिए खरीदी गई, डायरेक्टर के लिए, यानी कि यहाँ पे इनिशियलाइज हो गई। अब डायरेक्टर के अलावा कोई बैठ सकता है कि वहाँ पे नहीं। उसी प्रकार जब यहाँ पे मार्क को हमने डिक्लेयर करे तो यहाँ पे हमको नहीं पता है क्या स्टोर करे, परंतु जब इनिशियलाइज कर दिए मतलब पता चल गया कि 95 हमने यहाँ पे स्टोर करे हैं, तो इसको बोलते हैं इनिशियलाइजिंग, ठीक है। मतलब डिक्लेरेशन ये सिर्फ डिफाइन करने को बोलते हैं, और इनिशियलाइज करना मतलब वैल्यू को प्रोवाइड करने को बोलते हैं, ठीक है। अब वैल्यू प्रोवाइड हम जो है यहाँ पे भी कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है, मतलब डिक्लेयर करने के बाद डायरेक्टली वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा हम उसको एक्सटर्न कीवर्ड के तौर पर भी, जैसे देखिए इंट बस लिए थे ना, तो एक्सटर्न इंट ए बी सी इस प्रकार से भी हम ले सकते हैं। हालांकि ये टाइप है वेरिएबल का, हम नहीं भी ले तो चलता है, हम इंट में काम चला सकते हैं, परंतु हमने लेकर देखा दिए हैं। अब वेरिएबल की डेफिनेशन देखिए, वेरिएबल की डेफिनेशन हमने देखिए जो डिक्लेयर करे हैं उसी को उसी प्रकार अगर देखें तो इंट टाइप का हमने डेटा टाइप लिए हैं और ए हमने वेरिएबल लिए हैं, ठीक है। उसके अलावा फ्लोट टाइप का डेटा टाइप लिए हैं, और यहाँ देखिए बी और सी। अब एक वेरिएबल को हम एक लाइन में ले सकते हैं और एक से अधिक वेरिएबल को भी एक लाइन में ले सकते हैं। जैसे एक जैसे फ्लोट टाइप के दो वेरिएबल है तो एक साथ हमने कॉमा लगा के यहाँ पे ले लिए। अगर हमारे इंट टाइप के दो तीन रहते तो हम कैसे लेते हैं, int a comma b comma c, और यहाँ टर्मिनेट कर देते सेमीकोलन। तो इस प्रकार भी हम ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इनिशियलाइज करना मतलब इनिशियलाइज करना मैंने बता चुका हूँ, जो वेरिएबल लेते हैं उसको वैल्यू प्रोवाइड करना इनिशियलाइजिंग कहलाता है। अब इनिशियलाइजिंग यहाँ पे भी हो सकता था, जैसे कि यहाँ देखिए इंट मार्क हमने लिए और मार्क के सामने 93 हमने डायरेक्टली दे दिए, या तो सिंगल लाइन में भी हम कर सकते हैं और दो लाइन में भी, यानी कि इनिशियलाइजिंग डायरेक्टली डिक्लेरेशन के समय हम कर सकते हैं। जैसे वेरिएबल डिक्लेयर करें उसी समय वैल्यू असाइन कर दी, यानी कि इनिशियलाइज हो चुका है, ठीक है। अब वेरिएबल के कुछ प्रकार होते हैं, जैसे टाइप्स ऑफ वेरिएबल। तो देखिए यहाँ पे आपको लोकल वेरिएबल देखने को मिलेंगे। लोकल वेरिएबल का मतलब होता है जैसे मान लीजिए कोई फंक्शन के अंदर हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब फंक्शन के अंदर हमने यूज़ करें इस करली ब्रैकेट के अंतर्गत, तो यहाँ पे अगर हम इंट लेते हैं ए बी और सी, इसका मतलब है कि ए बी सी किसके अंतर्गत काम करेंगे, इस फंक्शन के अंदर। अगर कोई दूसरा फंक्शन है इन वेरिएबल को बुलाता है तो वहाँ पे क्या मैसेज आएगा, एरर मैसेज आएगा। क्यों? क्योंकि ये जो वेरिएबल है वहाँ डिफाइन नहीं किया गया है, अनडिफाइंड का मैसेज आएगा। तो इसका मतलब क्या है कि जो वेरिएबल सिर्फ एक ही फंक्शन में वर्क करे उनको बोलते हैं लोकल वेरिएबल। अब बात करते हैं ग्लोबल की, तो ग्लोबल वेरिएबल कहाँ यूज़ किए जाते हैं, हैज़ इंक्लूड लेते हैं अपन, वॉइड मेन लेते हैं, वॉइड मेन के जस्ट ऊपर हम ले लेंगे इंट ए करके, तो ए वेरिएबल फंक्शन वन में भी यूज़ होगा, फंक्शन टू में भी यूज़ होगा, फंक्शन थ्री में भी, यानी कि वो क्या कहलाएंगे, पूरे प्रोग्राम में यूज़ किए जा रहे हैं, यानी कि ग्लोबल वेरिएबल कहलाएंगे। कुछ स्टैटिक वेरिएबल होते हैं, ये भी लोकल और ग्लोबल टाइप के होते हैं, स्टैटिक कीवर्ड के साथ में यूज़ होते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ हम आगे विस्तार से जानेंगे। ऑटो कीवर्ड के तौर पे ऑटोमेटिक वेरिएबल लेते हैं, एक्सटर्नल कीवर्ड के तौर पे एक्सटर्नल वेरिएबल लेते हैं। तो हमें विस्तार से लोकल और ग्लोबल देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं लोकल की। तो ऐसा वेरिएबल जिसे हम किसी फंक्शन या ब्लॉक के अंदर लिखते हैं उसे हम लोकल वेरिएबल कहते हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ उसी फंक्शन में यूज़ किया जाएगा जहाँ पे इसको डिफाइन किया गया है, यानी कि दूसरा फंक्शन इसको यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। और ऐसे वेरिएबल का डिक्लेरेशन शुरुआत में ही करना पड़ता है, और लोकल वेरिएबल को यूज़ करने से पहले इनिशियलाइज करने की ज़रूरत पड़ती है। लोकल वेरिएबल का जो स्कोप है केवल उस ब्लॉक तक होता है जिस ब्लॉक में इसको डिक्लेयर किया गया है, यानी कि दूसरे फंक्शन में इसको यूज़ नहीं किया जा सकता। तो आप उदाहरण देखिए यहाँ पे, ये तो हो गया हेडर फाइल, ये दूसरी भी हो गई हेडर फाइल, इस ये हो गया मेन फंक्शन। उसके बाद करली ब्रैकेट स्टार्ट हुआ, फंक्शन को जो है बॉडी लिखना चालू करे और फंक्शन की बॉडी यहाँ पर ख़त्म हो गई। अब ये जो होती है कमेंट होती है, कमेंट देखिए आप देखिए आगे, अभी आगे हम एक लेक्चर पढ़ेंगे कमेंट वाला, ठीक है। तो कमेंट के अंतर्गत एक टॉपिक आएगा हमारा, उसमें हम कंप्लीट रूप से देखेंगे। देखिए स्लैश करके स्टार लगा है, इसका मतलब कमेंट शुरू हो गई, आप जो है लिखना चालू करें। और स्लैश यहाँ पे स्टार करके स्लैश लगाए यानी कि कमेंट आपकी ऑफ हो गई। और इसे बोलते हैं हम मल्टी लाइन कमेंट, इसको क्या बोलते हैं, मल्टी लाइन। और एक होती है सिंगल लाइन, सिंगल लाइन को इस प्रकार लेते हैं, डबल स्लैश के अंतर्गत लिख दी एक लाइन में तो सिंगल लाइन कमेंट। तो यहाँ पे हमने जो है कमेंट यूज़ करे और कमेंट में क्या है, लोकल वेरिएबल डिक्लेरेशन। तो इंट ए बी करके ले लिए, इंट सी ले लिए, तीन वेरिएबल लिए हमने दो लाइन में, C L R S C R clear screen के लिए। अब इनिशियलाइजेशन मतलब क्या हुआ, ये फिर से हमने कमेंट लिए हैं स्टार करके, ए बराबर ट्वेंटी दे, टेन दे दिए, बी बराबर ट्वेंटी दे दिए, सी को हमने टोटल कर लिए और सी को यहाँ पे प्रिंट करा लिए, ठीक है। तो यहाँ देखिए मॉड्यूल डी हमने बी देखें, बी की वैल्यू यहाँ प्रिंट हो जाएगी। मॉड्यूल डी यहाँ पे देखें हैं ए मतलब जो ए है, ए की वैल्यू प्रिंट होगी, फिर उसके बाद बी की वैल्यू प्रिंट होगी, उसके बाद सी, तो सी क्या है, सी की टोटल वैल्यू थर्टी आ जाएगी, यानी कि टेन और ट्वेंटी का जोड़ यहाँ पे आ जाएगा थर्टी। तो यहाँ पे आएगा टेन और ट्वेंटी, दोनों का जो टोटल है वो क्या है, थर्टी है। इस प्रकार से यहाँ मैसेज आ जाएगा, इसको हम बनाकर देखेंगे अभी, ठीक है। चलिए ग्लोबल वेरिएबल देख लेते हैं एक बार, फिर दोनों को हम बनाकर देख लेंगे एक एग्जांपल में। ग्लोबल वेरिएबल ऐसे वेरिएबल होते हैं जो कि जहाँ पर डिफाइन किया जा रहा है उसके अलावा हर एक फंक्शन में, मतलब ये जो है हेडर फाइल के जस्ट नीचे यानी कि वॉइड मेन के ऊपर यहाँ पर डिफाइन किए जाते हैं और उसके अलावा प्रोग्राम के हर एक फंक्शन में इसका यूज़ किया जा सकता है, इनको बोलते हैं ग्लोबल वेरिएबल, ठीक है। अब यहाँ देखिए आप यूज़ कहाँ किया जा रहा है, देखिए वॉइड मेन हमारा यहाँ दिया है और वॉइड मेन के जस्ट ऊपर हमने इंट जी ली है। इंट जी का मतलब आप इंट जी लिए हैं तो देखिए यहाँ जी का उपयोग आप कर सकते हैं फंक्शन के अंदर, तो आप समझ जाइए कहाँ पे यूज़ किया जाना वॉइड मेन के ऊपर। बस इतना सा अंतर है, ग्लोबल वेरिएबल डिक्लेरेशन यहाँ लिखा है और यहाँ लोकल वेरिएबल डिक्लेरेशन लिखा है। उसके बाद इनिशियलाइजेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। स्टैटिक वेरिएबल की अगर बात करूँ तो स्टैटिक के अंतर्गत क्या देखने को मिलता है आपको, स्टैटिक कीवर्ड के साथ में इसका यूज़ किया जाता है और ये भी स्टैटिक के नाम से हम फंक्शन भी ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम देखें तो ये ग्लोबल और स्टैटिक मतलब ग्लोबल और लोकल दोनों होते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्टैटिक ग्लोबल वेरिएबल की अगर बात करें तो ग्लोबल कीवर्ड के साथ देखिए ग्लोबल वेरिएबल को स्टैटिक कीवर्ड के साथ में डिक्लेयर किया जाता है और इसे स्टैटिक ग्लोबल वेरिएबल के रूप में जाना जाता है। यह प्रोग्राम के टॉप पर घोषित किया जाता है और ये जो होता है पूरे प्रोग्राम में इसकी जो होती है मतलब यूज़ किया जा सकता है। परंतु इसके विपरीत स्टैटिक लोकल वेरिएबल की अगर बात करें तो जो स्टैटिक लोकल वेरिएबल है ये जिस फंक्शन में डिफाइन किया जाएगा, लोकल टाइप का मतलब जिस फंक्शन में डिफाइन किया जाएगा उसी फंक्शन के अंतर्गत इसका यूज़ किया जाता है स्टैटिक का, ठीक है।
अब यहाँ एग्जांपल देख लेते हैं। तो देखिए स्टैटिक हमने लिए यहाँ पे, तो स्टैटिक इंट करके ले लिए, सिर्फ आपको सामने स्टैटिक कीवर्ड लगाना, काम वैसे ही करेगा। एक ऑटोमेटिक वाला भी रहता तो ऑटो भी लगा सकते हैं, दोनों काम वैसे ही करेंगे जैसे हमारे नॉर्मल वेरिएबल किया करते थे। तो आप इस प्रोग्राम को बनाकर देख सकते हैं, ठीक है। किसमें आपके जो टर्बो सी प्लस प्लस में एक बनाकर दिखाऊंगा आपको। अब होता है एक्सटर्नल वेरिएबल। तो एक्सटर्नल वेरिएबल को हम जो है एक्सटर्नल कीवर्ड का यूज़ करके डिक्लेयर करते हैं, और एक्सटर्नल वेरिएबल का यूज़ हम विभिन्न सोर्स फाइल में कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए इस प्रकार से हम देख सकते हैं एक्सटर्नल कीवर्ड लगाते हैं और बाकी काम सारा वैसे ही वैसे ही है। इसके अलावा आप जो है ग्लोबल वेरिएबल डिक्लेरेशन ले सकते हैं और ग्लोबल एक्सटर्नल वेरिएबल भी यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक। एक होता है ऑटोमेटिक वेरिएबल। तो C Language में हम जितने भी वेरिएबल ब्लॉक के अंदर डिक्लेयर करते हैं वो सभी ऑटोमेटिक वेरिएबल होते हैं। इस वेरिएबल को हम जो है ऑटो कीवर्ड के तौर पर, जैसे कि हमने इसके पहले देखें, इसके साथ में यानी डिक्लेयर करना बहुत ज़रूरी नहीं होता। ये नॉर्मल जो वेरिएबल होते हैं वेरिएबल होते हैं वो ऑटोमेटिक जो है ऑटो कीवर्ड वाले कहलाते हैं, यानी ऑटोमेटिक वेरिएबल कहलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए ऑटो लगाना तो ठीक है, नहीं तो आपका जो वेरिएबल है वो ऑटोमेटिक ही रहेगा, ठीक है। चलिए एक प्रोग्राम बनाकर देखते हैं। हम ओपन कर लेते हैं क्या, turbo C, turbo C plus plus हम ओपन करते हैं और यहाँ पे हम उसको स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने के बाद हमारे सामने टर्बो सी प्लस प्लस खुल गई है और यहाँ पे हम न्यू कर लेते हैं, ठीक है। और न्यू करके हम जो है ये मैं सारी चीज़ हटा देता हूँ, आपको शुरू से लिखना बताता हूँ, ठीक है। चलिए हम यहाँ सारी चीज़ इसको हटा देते हैं। अभी मैंने हटाया तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं हैज़ लेता हूँ, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव इंक्लूड लेता हूँ, H T D I O dot H, और यहाँ पे लगाया हमने लेस देन और ग्रेटर देन से उसको बंद कर दी। फिर इंक्लूड करके हमने ले लिए क्या, इंक्लूड करके हमने ले लिए यहाँ पे con I O dot H, con I O dot H, और ये हमने बंद कर दिए। उसके बाद वॉइड मेन हमने ले लिए, वॉइड मेन ले लिए और हमने यहाँ पे इसको शुरू कर दिए और नीचे ले जाकर बंद कर दो। बीच में हम लिखना चालू करते हैं int a comma b comma c, और वही वाला प्रोग्राम बनाते हैं, ठीक है। और हम यहाँ ले लेते हैं C L R S C R. हम यूज़र से इनपुट कराना तो वो भी कर सकते हैं। हम डायरेक्टली ए इक्वल दे देते हैं ट्वेंटी, सेमी कॉलन से बंद, बी इक्वल दे देते हैं फोर्टी, सेमी कॉलन से बंद, और सी इक्वल देते हैं ए प्लस बी, फिर सेमी कॉलन से बंद, और प्रिंट करा लेते हैं। ये हम यूज़र से भी इनपुट करा सकते थे, परंतु हमने यहाँ पे टाइम बचेगा करके जो है आप बना कर देखिए उसको, ठीक है। और total is total is semicolon लगाए और यहाँ पे हमने मॉड्यूल डी लगाए, ठीक है, सॉरी सेमी कॉलन नहीं, यहाँ कॉलन लगेगा, और यहाँ पे आपको जो है कॉमा लगा के सी लिखना है और नीचे लिखना है get C H, get C H लिखे और ये सेमी कॉलन से बंद। अब देखिए मैंने यहाँ नीचे करली ब्रैकेट से बंद कर चुका था। आप अल्टर के साथ एफ नाइन आप दबाओगे तो देखिए सक्सेस हो चुका है, और कंट्रोल के साथ एफ नाइन दबाओगे तो रन हो चुका है टोटल सिक्सटी। अब देखिए आपको जो है सी, जो सी लिए आपने यहाँ लिए ना, अगर मैं सी को यहाँ से हटा देता हूँ, ये तो कहलाए लोकल वेरिएबल, ठीक है। अगर मैं वॉइड मेन के जस्ट ऊपर सी लेता हूँ, इंट सी, और यहाँ पे मैं इस प्रकार लिख देता हूँ, तो देखिए मैंने सी कहाँ लिखा हूँ, वॉइड मेन के ऊपर, यानी फंक्शन के बाहर लिखा हूँ। तो फंक्शन के बाहर लिखा यानी कि इस फंक्शन में भी यूज़ होगा और दूसरे अदर फंक्शन में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। जब हम कंट्रोल एफ नाइन करते हैं तो सिक्सटी आ रहा है, यानी कि सी यहाँ ग्लोबल से भी काम कर रहा है और लोकल से भी। लोकल में उसी फंक्शन में काम करेगा और ग्लोबल से सारे फंक्शन में काम करेगा। इसके अलावा आप इंट की जगह ऑटो ले सकते हैं, स्टैटिक ले सकते हैं, ठीक है, और एक्सटर्न ले सकते हैं। इन सभी का आप जो है यूज़ करके देख सकते हैं। आपको जो है मैं सारे प्रोग्राम दिखा चुका हूँ, आप उनको बनाकर देखेंगे तो ज़्यादा आपको यहाँ पे फ़ायदा होगा। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी प्रोग्राम। और किसी भी प्रकार का अगर डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। मैं जो भी सीरीज़ है उसमें कंप्लीट रूप से उसका जो डाउट है वो क्लियर अवश्य करूँगा, ठीक है। और इसको जो है पसंद आए तो आप ज़रूर लाइक कर दिया करो, ठीक है। उससे क्या होगा, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा और शेयर भी कर दिया करो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आपको करना है। साथ में रहा काम वीडियो बनाने का, आ, लगातार जो है लैंग्वेज, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ये वीडियो लाने का काम मेरा है। बाकी आपका काम सिर्फ क्या है, आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दूसरों तक ज़रूर पहुंचाएं इसको वीडियो को, ठीक है। और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो अच्छा लगा या जो भी कमी है आप वीडियो में कमेंट ज़रूर करें। जितने भी लोग वीडियो देखते हैं आप कमेंट कर दिया करो एक ठो, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ठीक है। उसके बाद मेरे को समझ में आ जाएगा कि मेरे को क्या सुधार करना है। तो चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं। देखिए हमने जो है वेरिएबल देखें, वेरिएबल कंप्लीट रूप से यहाँ पे देखें, टाइप्स ऑफ वेरिएबल देखें, वेरिएबल के बारे में सारा कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे जाने। इसके बाद जो है बाकी की चीज़ें हम जो है इसके बाद में पढ़ने वाले हैं।